बुहे बारियां ते नले कंदा टपके तुँ आजावी हवाब बढ़के बुहे बारियां है बुहे बारियां चच्चा नागी नांस तो होगा अरे नाई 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 चच्चा होगा एडिट्यूड तो अपना भी जबर जस्त है जिसको याद किया वो याद रह गया उचसे एक बार नजर से उतार दिया फिर आई डोन किया रो किधर गया तुम ठीक तो हो ना गुरी तो बड़ शर्माती है तुझ को शरम किमाती है कातल तेरी निगाहे है तु काट कल जले चाती है तुझ मै नाशा है तू बिलकुल अफी में मैं दे तुझे योज किया, थोड़ा कनफ योज किया, बैलेंस डियोज किया, अब कहूंगी you can go जो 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 बुहे बारियां ते नले कंदा टपके, तुँ आजा भी हवाल मणके क्यों डरते हो इतना, आप क्यों डरते हो इतना, हम कहां जाएंगे आपको जोड़के आपके बिना हमारी के एक राज तक नहीं गुज़रते, तुझे जिन्दकी क्या बुज़रे बुहे बारियां ते नले कंदा टपके, तुँ आजा भी हवाल मणके बुहे बारियां है, बुहे बारियां बुहे बारियां ते नले कंदा टपके, तुझे आजा भी हवाल मणके बुहे बारियां है, बुहे बारियां ये जातीज होगोड़ा यहाँ जाती हुआटी कोने वेहां कोई हाथसे होता है अक्सिदेंट होता है मैं सीता हूँ.. रावन सीता को नहीं डूड रहा.. सीता रावन को डूड रहा.. पॉमन्तल होग analogy उसे पारे वाला मेंचल बनके दिखाँ गान तुमें जीवन साती की हर बात माने तो लड़की संसकारी कहलाती है और लड़का जोरू का गुलाम हो जाता है दोगली सोच का दोगला समाज है साहब यहाँ कुछ भी हो जाता है उसने कहा तुम क्यों अपनी महबबत का इजहार नहीं करते हमने कहा जो सिर्फ लबजों में बया हो जाए हम उतना तुझे प्यार नहीं करते कश्मीर की बोतल में पंजाब का पानी है ये दोरे तरप की भी आफत की निशानी है बच्चों पे बुड़ा पा है बुड़ों पे चवानी है यार तुम ही ने बोला था जाने के लिए मैंने का था कि तुम जाना चाहते हो तो जाओ तो तुम जाना चाहते हो तो जाओ का मतलब है कि तुम नहीं चाहती कि मैं जाओ नहीं जाओ तो पिर क्या मतलब है इसका मतलब है कि मैं चाहती हूँ कि तुम चाहो कि तुम ना जाओ गर सब कुछ मिल जाएगा जिन्दगी में तो तमन्ना किसकी करोगे कुछ अधूरी ख्वाहिश ये तो जिन्दगी चीने का मसा देखो है अपने आपको देखाएगा कभी तेरी तो हाइट भी नी मिलती मुझसे तो तो सिर्व आमिता बच्चन से प्यार करेगी आज खुदा ने फिर पूछा तेरा हस्ता चेहरा उदास क्यूं है तेरी आँखों में प्यास क्यूं है जिसके पास तेरे लिए वक्त नहीं वही तेरे लिए इतना खास क्यूं है